Hello my YouTube family, welcome back to my YouTube channel jangirfamily. So स्वागत करते हैं आप सबका एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल jangirfamily में। सो, आज मैं लेके आई हूँ आप सबके लिए एक और रेसिपी। तो आज हम बनाएंगे Rajasthani churma, जो राजस्थान में बनता है वो चूरमा बनाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं रेसिपी। तो यहाँ पे मैंने गेहूं का आटा ले लिया है और अभी इसमें घी डाल देंगे मोवन के लिए। ये देखिए, यहाँ पे मोवन अच्छा डालेंगे तो चूरमा बहुत अच्छा बनेगा। तो थोड़ा ठीक ठाक मोवन डालना है। तो यहाँ पे ऐसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से आटे को। और अभी इसको टाइट, इसका टाइट आटा गूंद देंगे। एकदम कड़क आटा गूंदना है, आटा नरम नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे हम एकदम कड़क आटा गूंद लेंगे। ऐसे करके देखिए, पूरा आटा मिला के एकदम से कड़क आटा लगा लेंगे। ये देखिए आटा लग चुका है और देखिए कितना कड़क है, हाथ से दब भी नहीं रहा है। तो एकदम से कड़क आटा लगाया है। और अभी इस आटे के छोटा-छोटा लेके ऐसे करके मुट्ठियाँ, मुट्ठी में पेड़े जैसा ये बना लेंगे, क्योंकि इसको हमें फ्राई करना है तो थोड़ा ज़्यादा मोटा नहीं बनाएंगे, क्योंकि फिर अंदर से कच्चा रह जाएगा। तो थोड़ा सा ऐसे पतला पतला करके इसको बनाएंगे। राजस्थान में इसको दैड़ा बोलते हैं, दैड़ा का चूरमा बनाते हैं। तो इसलिए इसको ऐसे पेड़ पेड़ करके बना लेंगे पूरा आटा का। तो यहाँ पे मैंने घी रख दिया था गर्म होने के लिए और अभी इसको फ्राई कर लेंगे। और ये चूरमा घी में ही बनता है। अगर आप वही है ऑयल में बनाएंगे तो वो ऑयल वाला ही टेस्ट आएगा, और घी में बनाएंगे तो बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। और चूरमा घी में ही बनता है, ऑयल में फ्राई नहीं होता है ये। तो यहाँ पे इनको अच्छे से सेक लेंगे और धीमी आंच पर इसको फ्राई करेंगे ताकि अंदर तक अच्छे से फ्राई हो जाए। अंदर से आटा कच्चा ना नहीं रहना चाहिए, नहीं तो चूरमा अच्छा नहीं बनेगा। तो यहाँ पे देखिए ये धीमी आंच पर मैंने फ्राई कर लिया है, ये अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अभी इस ये निकाल लेंगे और ऐसे करके सब जो आटे का हमने बनाया था वो पूरा फ्राई कर लेंगे। देखिए ऐसे करके और रेसिपी मेरा अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो ऐसे ही रेसिपीज मैं लेके आऊँगी आप सबके लिए नया नया। तो ऐसे देखिए, जैसे थोड़ा ठंडा हो गया तो इसको ऐसे करके तोड़ लेंगे ताकि मिक्सी में पीसने से पीसने में आसानी हो जाएगा। ऐसे करके थोड़ा टुकड़े में तोड़ लेंगे इसको। अभी थोड़ा ठंडा करके इसको ग्राइंड कर लेंगे मिक्सी में। जितना मिक्सी में आए उतना डाल के ग्राइंड कर लेंगे इसको। तो ये देखिए ऐसे चूरमा बन जाएगा इसका। इसको निकाल लेंगे और पूरा चूरमा ऐसे ही मिक्सी में ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए ऐसा चूरमा होना चाहिए, ज़्यादा बारीक भी नहीं होना चाहिए क्योंकि ज़्यादा बारीक भी अच्छा नहीं लगता है। तो ऐसे थोड़ा गरगरा ही पीसेंगे इसको। तो ऐसे करके सब चूरमा पीस लेंगे। और यहाँ पे जो घी बच गया था इसका भी हम इस्तेमाल करेंगे। तो इसमें गोंद लिया है मैंने थोड़ा, तो गोंद को इसमें फुला लेंगे घी में, तो हमारा घी भी यूज हो जाएगा। और चूरमे में गोंद तो हमको डालना ही है क्योंकि गोंद डालने से चूरमा बहुत अच्छा बनता है, टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो ऐसे करके गोंद फुला लेंगे घी में। और यहाँ पे जैसे वो फ्राई करेंगे दहड़ा तो थोड़ा वो बंद करके थोड़ा घी को ठंडा कर लेना, नहीं तो उतना गर्म में डालेंगे तो गोंद एकदम से वो ज़्यादा वो हो जाएगा। तो थोड़ा हल्का ठंडा घी करके फिर गोंद डालना है। तो यहाँ पे देखिए पूरा चूरमा मैंने पीस लिया है। ये एक बर्तन में आया नहीं, इसीलिए मैंने थोड़ा दूसरा बर्तन में निकाल लिया है क्योंकि हमको इसमें वो चीनी मिक्स करना है। चीनी यहाँ पे पिसा हुआ है, जो हम लोगों में बुरा बोलते हैं, खांड भी बोलते हैं और बुरा भी बोलते हैं। तो ये इसमें मिक्स कर लेंगे। मीठा आप अपने हिसाब से ले सकते हैं जितना आपको पसंद है। अगर ज़्यादा मीठा है तो ज़्यादा ले लीजिए, कम है तो थोड़ा कम ले लीजिए। तो यहाँ पे इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हाथ से आसानी से मिक्स हो जाएगा, तो हाथ से हाथ से अच्छे से मिक्स कर लेंगे, पूरा चूरमा में मिला देंगे। ये देखिए बूरा डालने के बाद थोड़ा वाइट हो गया है, लेकिन इसमें जब वो घी डालेंगे गोंद के साथ में तो फिर इसका कलर अच्छा आ जाएगा। ये देखिए पूरा मिक्स कर लिया अच्छे से। अभी इसमें जो गोंद हमने फुलाया था वो डाल देंगे।
ये देखिए, पूरा गोंद अच्छे से फूला हुआ है और गोंद कच्चा नहीं रहना चाहिए अंदर से, नहीं तो फिर जैसे जब चूरमा खाएँगे तो वो दांत में चिपकेगा तो गोंद अच्छे से फुलाना है, कच्चा नहीं रहना चाहिए। देखिए घी भी बचा हुआ है इसमें थोड़ा। अब ये पूरा चूरमा में मिक्स कर देंगे। देखिए घी डालने के बाद में जैसे थोड़ा घी आया तो इसमें कलर चेंज हो जाएगा, अपने आप ही अच्छा कलर हो जाएगा। और यहाँ पे मैंने जो घी बचा था कढ़ाई में वो ही मैंने डाला है, बाकी एक्स्ट्रा घी मैं नहीं ले रही हूँ। अगर आपको लगे तो आप यहाँ पे एक्स्ट्रा घी भी डाल सकते हैं। तो ये देखिए चूरमा हमारा बन के तैयार हो चुका है। तो इसका हम ऐसे करके लड्डू भी बना सकते हैं, देखिए। और यहाँ पे मैंने ड्राई फ्रूट भी नहीं डाले हैं, आप ड्राई फ्रूट भी डाल सकते हो, ड्राई फ्रूट से भी अच्छा लगता है। तो ये देखिए चूरमा हमारा बनके तैयार हुआ, हो चुका है। तो आज का मेरा रेसिपी वीडियो कैसा लगा आप सबको? अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि कैसा लगा आप सबको आज का मेरा रेसिपी वीडियो। तो बाय दोस्तों, मिलते हैं एक और नए रेसिपी वीडियो के साथ। तब तक रेसिपी को ट्राई कीजिए और एंजॉय कीजिए। Bye bye friends.